जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Guruji world exam study platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। दोस्तों, आज की सुपर फास्ट वीडियो में 28 राज्यों एवं दो केंद्र शासित प्रदेश, यानी नए राज्यों में नए मुख्यमंत्री, नए चुनाव हुए हैं, उन सभी को मात्र 10 मिनट में आपको हम अपडेट कराएँगे। चलिए पहला क्वेश्चन बिना रुके, पंजाब के मुख्यमंत्री नए कौन बने हैं? आपको मैं बता दूँ, पंजाब राज्य में एक नया इतिहास रचा गया। पंजाब में आम आदमी पार्टी ने भगवंत मान सिंह को चेहरा बनाकर अपना चुनाव लड़ा और यहाँ के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? भगवंत मान सिंह, यानी ऑप्शन ए जाएगा। साथ ही साथ पंजाब और हरियाणा की संयुक्त राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है। क्वेश्चन नंबर दो, पंजाब की भांति उत्तर प्रदेश में पुनः देखा जाए तो एक नया इतिहास रचा गया। यहां पर बीजेपी पार्टी लगातार दो बार जीतने वाली एक पहली पार्टी बनी है। प्रतिपक्ष में देखा गया अखिलेश यादव ने चुनाव में बहुत अच्छी यहां पर शिरकत करी। फिलहाल यहां पर जो नए मुख्यमंत्री बने हैं योगी आदित्यनाथ, जो बीजेपी पार्टी से और नाथ संप्रदाय से आते हैं। अगला, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? दोस्तों, उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में देखा जाए तो यहां पर पुष्कर सिंह धामी को बनाया गया है। ऑप्शन जाएगा डी के साथ। यहां पर मैं आपको बता दूं, इस क्वेश्चन को विवादों में भी देखा जा रहा है, काफी ट्रेंडिंग में देखा जा रहा है, इसलिए ऑप्शन डी जाएगा। बहुत से अच्छे नेता हारे भी हैं और फिलहाल यहां पर जो आंसर जाएगा नए सीएम के रूप में पुष्कर सिंह धामी के साथ। राजधानी गैरसैंण और देहरादून है। क्वेश्चन नंबर फोर, राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? दोस्तों, सुबह छह बजे रोजाना करंट अफेयर प्राप्त करने के लिए और पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए चैनल को ईमानदारी से सब्सक्राइब करें, ईमानदारी से सिलेक्शन के लिए। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री कौन है? तो राजस्थान में अगर देखा जाए तो चुनाव फिलहाल पूर्व में चुनाव हुए और अशोक गहलोत वर्तमान में जो है क्या है, यहां पर मुख्यमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन, पांचवा नंबर, गोवा के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? क्योंकि गोवा में अभी हाल ही में चुनाव हुए हैं और इन, इनको जो है मुख्यमंत्री बनाया गया है। कौन नया चेहरा है? प्रमोद सावंत को जो है पुनः जो है मुख्यमंत्री के तौर पर एक पूरी आधारशिला दी गई है। गोवा की राजधानी क्या है? गोवा की राजधानी है पणजी दोस्तों। और गोवा किस नदी के, ये राजधानी किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ये बसा हुआ है मांडवी नदी के किनारे, ठीक है ना। चलिए, नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? नागालैंड के मुख्यमंत्री आपको बताना है। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं नेफ्यू रियो, यानी ऑप्शन डी जाएगा। नेक्स्ट, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन हैं? वर्तमान में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री जो बने हैं वो कौन है? भूपेश बघेल हैं, इसलिए आपको अपडेट हो जाना चाहिए। अगला, गुजरात के मुख्यमंत्री कौन हैं? पूरे भारत के मुख्यमंत्री की लिस्ट देख रहे हैं आप। हर बहन हर भाई से कहना चाहेंगे अपडेट होना बहुत जरूरी है। गुजरात में देखिएगा भूपेंद्र भाई पटेल को मुख्यमंत्री के तौर पर यहां पर कुर्सी दी गई है। आंसर सी जाएगा। गुजरात की राजधानी गांधीनगर। गुजरात में काली मिट्टी और कपास का उत्पादन सर्वाधिक देखा जाता है। गुजरात एक ऐसा राज्य है जहां पर तटीय रेखा वाला सबसे लंबा राज्य देखा जाता है। हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन हैं? वर्तमान समय में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं। हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहां पर सबसे कम वन पाए जाते हैं। हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहां पर दुग्ध अनुसंधान केंद्र करनाल में है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? दोस्तों हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान समय में? तो इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा जयराम ठाकुर, यानी ऑप्शन डी के साथ। हिमाचल प्रदेश वो राज्य है जहां पर एक धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम भी है। अगला, झारखंड के वर्तमान समय में मुख्यमंत्री कौन है? झारखंड अयस्क के उत्पादन में एक अग्रणी राज्य है। झारखंड सीमेंट के उत्पादन में भी देखा जाता है। झारखंड कोयले में अग्रणी है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। नेक्स्ट, उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन है? उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उड़ीसा में भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान है। उड़ीसा में कछुआ अनुसंधान केंद्र है। उड़ीसा के जो मुख्यमंत्री हैं दोस्तों वो कौन है? नवीन पटनायक हैं, जो एक हॉकी खेल के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने अपने राज्य को खेलों के लिए बहुत ऊंचाई पर अपने राज्य को पहुंचाया है। मिजोरम के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? मिजोरम के नए मुख्यमंत्री के रूप में यहां पर देखा जाता है किसे? जोरमथांगा को देखा जाता है, इसलिए ऑप्शन किसके साथ जाएगा? ए के साथ। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के वर्तमान समय में मुख्यमंत्री कौन है? दोस्तों मध्य प्रदेश एक वो राज्य है जहां पर वनों का उत्पादन सबसे नंबर वन है। वन सबसे ज्यादा नंबर वन मध्य प्रदेश में है। सोयाबीन का उत्पादन मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा होता है। मध्य प्रदेश में दोस्तों टाइगर है, इसलिए इसको टाइगर स्टेट का संज्ञा दी जाती है। मध्य प्रदेश में जो है वो कौन है? शिवराज सिंह चौहान है, जिन्हें मामा कहा जाता है। पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर क्या है? मणिपुर के मुख्यमंत्री कौन है? मणिपुर इम्फाल से रिलेट करता है। मणिपुर में विश्व का तैरता हुआ एकमात्र जलाशय देखा जाता है, राष्ट्रीय उद्यान है, जिसका नाम है, बताइए, केबुल लामजाओ। मणिपुर के जो मुख्यमंत्री हैं वो एन बीरेन सिंह है, ऑप्शन सी जाएगा। नेक्स्ट, त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है? त्रिपुरा से एक क्वेश्चन जीके का बनता है कि ऐसा कौन सा राज्य है भारत का जो बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरा हुआ है? वो राज्य है त्रिपुरा। त्रिपुरा की बात करें तो अगरतला से रिलेट करता है। त्रिपुरा के जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? वो दोस्तों विप्लव कुमार देव हैं, ऑप्शन ए जाएगा। नेक्स्ट, कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है? कर्नाटक वो राज्य है दोस्तों जहां पर चंदन का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है और इसकी राजधानी कौन है? बेंगलोर है। बेंगलोर को सिलिकॉन सिटी कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों कॉफ़ी का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए कॉफ़ी के उत्पादन में फ़र्स्ट राज्य है। कर्नाटक के जो मुख्यमंत्री हैं वो दोस्तों कौन है? बसवराज बोम्मई है, इसलिए ऑप्शन जाएगा डी के साथ। नेक्स्ट, केरल के मुख्यमंत्री कौन है? वर्तमान समय में केरला की बात करें तो केरला नारियल में उत्पादन में नंबर वन है। केरला की राजधानी तिरुअनंतपुरम है। केरल में भारत में सबसे पहले मानसून आता है, सबसे पहले वर्षा होती है। केरल राज्य में शांति घाटी है और साथ ही साथ पिनराई विजयन की बात करें तो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन है? महाराष्ट्र में जब चुनाव हुआ तो वहाँ पर एक ऐसी पार्टी जो उद्धव ठाकरे की पार्टी है और उद्धव ठाकरे ने यहाँ पर अपने आप को चेहरा बनाकर चुनाव लड़ा, इसलिए ऑप्शन सी जाता है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा धनी व्यक्ति रहते हैं, इसलिए भारत का धनी राज्य महाराष्ट्र कहा जाता है। महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है, तटीय इलाके का राज्य, जिसकी राजधानी मुंबई है और मुंबई बंदरगाह सबसे पुराना बंदरगाह आता है, सबसे बड़ा बंदरगाह आता है। मेघालय के मुख्यमंत्री कौन हैं? वर्तमान समय में दोस्तों मेघालय की जब बात की जाती है तो गारो खासी जयंतिया मेघालय की पहाड़ियाँ हैं। मेघालय एक ऐसा राज्य है जहाँ पर सबसे ज़्यादा बारिश होती है। मेघालय एक ऐसा राज्य है जो पूर्वोत्तर इलाके का राज्य है। मेघालय की जब बात होती है तो यहाँ के मुख्यमंत्री कौन हो जाएँगे? कॉनराड सांगमा हो जाएँगे, इसलिए ऑप्शन ए जाएगा। तेलंगाना के मुख्यमंत्री दोस्तों कौन है? तेलंगाना एक ऐसा राज्य है दोस्तों जो आंध्र प्रदेश से 2014 में अलग हुआ था। तेलंगाना एक ऐसा राज्य है जो भाषा के आधार पर अलग हुआ। तेलंगाना की अगर हम सीएम की बात करें तो के चंद्रशेखर राव हैं, ऑप्शन ए लॉक होगा। नेक्स्ट, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? दोस्तों पढ़ाने का अगर अंदाज अच्छा लगे लगे तो हर बहन हर भाई चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, क्योंकि मेरा मकसद होता है कि fast video, super fast video और ज़्यादा से ज़्यादा सुपर फास्ट वीडियो। फालतू का समय नहीं है, टिक लगाओ, डिटेल बताओ, टोटल डिटेल बताओ, एक्स्ट्रा फैक्ट बताओ, सब कुछ बताओ, लेकिन आगे बढ़ो फालतू की बातें छोड़कर। आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो आंध्र प्रदेश तंबाकू उत्पादन में अग्रणी है। आंध्र प्रदेश में तंबाकू अनुसंधान केंद्र है। आंध्र प्रदेश उन्नीस सौ तिरपन में भाषा के आधार पर सबसे पहले अलग होने वाला राज्य भारत का एकमात्र राज्य था। 22 नंबर का जो आंसर जाएगा वाई एस जगमोहन रेड्डी। अगला, बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? बिहार के मुख्यमंत्री दोस्तों, बिहार एक ऐसा राज्य जहाँ पर साक्षरता दर सबसे कम, बिहार एक ऐसा राज्य जहाँ पर जनघनत्व तो सबसे ज्यादा, बिहार एक ऐसा राज्य राजधानी पटना, बिहार एक ऐसा राज्य जहाँ की बिहार के शोक के रूप में कोसी नदी जानी जाती है और बिहार के जो हैं नीतीश कुमार वर्तमान समय में सीएम है। 24 नंबर, सिक्किम के मुख्यमंत्री कौन है? सिक्किम की राजधानी गंगटोक। सिक्किम कंचनजंगा से रिलेट करता है। सिक्किम के मुख्यमंत्री कौन है बताइएगा? प्रेम सिंह तमंगा है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा किसके साथ? ऑप्शन नंबर डी के साथ। नेक्स्ट, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री कौन है? पश्चिम बंगाल वो राज्य है जहां पर दुर्गा पूजा का एक प्रमुख त्योहार मनाया जाता है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है और कोलकाता जो बसा हुआ है वो हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हैं, इसलिए ऑप्शन ए जाएगा। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? अरुणाचल प्रदेश ईटानगर इसकी राजधानी है। अरुणाचल प्रदेश भारत का सबसे पूर्व में स्थित राज्य है। सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश, क्योंकि यह पूर्व में है। और अरुणाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो है पेमा खांडू। अगला, पुडुचेरी के मुख्यमंत्री कौन है? दोस्तों पुडुचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी है। पुडुचेरी के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं एन रंगास्वामी, ऑप्शन सी जाएगा। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? वर्तमान समय में तमिलनाडु की अगर बात की जाए तो तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है जो पूर्वोत्तर राज्य नहीं है, बल्कि दक्षिण भारत भारत का सबसे किनारे का राज्य है, साउथर्न इंडिया का कन्याकुमारी क्षेत्र से लगा हुआ राज्य। तमिलनाडु की बात की जाए तो तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं वो हेमंत विश्व शर्मा हैं या एम के स्टालिन हैं। तो एम के स्टालिन हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला, असम के मुख्यमंत्री कौन हैं? वर्तमान समय में दोस्तों असम की बात जब की जाए तो असम एक ऐसा राज्य है जो चाय के उत्पादन में नंबर वन है। असम एक ऐसा राज्य है दोस्तों जो राजधानी दिसपुर, और असम की बात अगर की जाए दोस्तों तो असम से एक आपको फैक्ट बताना है कि काजीरंगा कहाँ है। चलो मैं ही बता देता हूँ। काजीरंगा, मानस, गर्म पानी अभ्यारण्य, ये सभी आसाम में है। यहाँ के जो जो आ, क्या है मुख्यमंत्री हैं हेमंत विश्व शर्मा है। ऑप्शन क्या किसके साथ जाएगा? चला जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। अगला अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आज का इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है और यह तीस राज्य को कवर करता है। भारत में 28 प्लस केंद्र शासित प्रदेश है, जिसमें दो केंद्र शासित प्रदेश थे। दिल्ली भी एक केंद्र शासित में आता है। दिल्ली एनसीटी के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल, जो आम आदमी पार्टी से रिलेट करते हैं। ऑप्शन सी जाएगा। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को आपने बहुत इंजॉय किया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दिल से धन्यवाद। GURUJI WORLD EXAM STUDY में पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए सर्च करिएगा G U R U J I एक space W O R L D, Guruji world का टेलीग्राम है, ऐसा लोगो मिलेगा। सही से स्पेलिंग डालना, सही सही जो मैंने लिखा है, डब्ल्यू ओ आर डी नहीं है, W O R L D है। Love you guys, thanks for watching video. GURUJI WORLD EXAM STUDY सुबह छह बजे रोजाना करंट अफेयर मिलती है, इसलिए सब्सक्राइब करें और भी मित्रों को और भी दोस्तों को बताएं कि GURUJI WORLD EXAM STUDY केवल सुपरफास्ट के लिए जाना जाता है।